Hello दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल मिस्टर एटॉक में। तो दोस्तों, passport का appointment है वो अभी तक आपने नहीं लिया है या फिर कोई एरर आ रहा है, आपको नहीं पता कैसे लेना है, तो वो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, तो सबसे पहले आपको passport India dot G O V dot in की वेबसाइट पर आना है और लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होते ही ये पेज आपको दिखाई देगा दोस्तों। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन है व्यू सेव्ड सबमिटेड application, उसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो राइट साइड पे देखो आपका application नंबर और आपकी सारी डिटेल्स है वो शो होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सिलेक्ट वाला जो ऑप्शन है वहाँ पर एक बटन है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करते ही ये एक बार रिफ़्रेश होगा। रिफ़्रेश होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है पेमेंट एंड appointment, उस वहाँ पर आपको पे एंड शेड्यूल appointment पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो you have not taken an appointment, तो अभी appointment नहीं लिया है हमने, तो यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर दो। तो अभी दोस्तों ये पेज थोड़ा लोड हो रहा है, आपको वेट कर लेना है। और अभी देखो राइट साइड पे यहाँ पर आपको passport सेवा केंद्र की सारी जो डिटेल्स है वो शो होगी, कहाँ कहाँ पर स्लॉट अवेलेबल है। तो आपको क्या करना है, जो स्लॉट अवेलेबल है वहाँ पर आप वहाँ का लोकेशन आप सिलेक्ट कर लो, ओके। उसके बाद लोकेशन सिलेक्ट करने के बाद उसका address नीचे आ जाएगा, ठीक है। और उसके नीचे आपको कैप्चा है वो डाल देना है। कैप्चा डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ओके। अभी दोस्तों यहाँ पर देखो आपको कैप्चा मैंने यहाँ पर गलत डाल दिया है, तो फिर से मुझे डालना पड़ेगा कैप्चा, ओके। कैप्चा मैं फिर डाल देता हूँ और फिर से यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। ओके दोस्तों, कैप्चा हमने डाल दिया। अभी डिटेल्स आगे का आ चुका है। अभी क्या करना है हमें, देखो यहाँ पर appointment का date लिखा हुआ है, ठीक है, तो अवेलेबल है वहाँ पर। तो यहाँ पर आप चेंज करना चाहो तो date यहाँ से चेंज कर सकते हो। जो ग्रीन है वो अवेलेबल है। नेक्स्ट फाइव डेज़ के स्लॉट आपको शो हो गए यहाँ पर, ठीक है। लेकिन टाइम यहाँ पर आप नहीं सिलेक्ट कर सकते हो, टाइम ऑटोमेटिक ही आएगा। आप ग्रीन वाला कोई भी एक date सिलेक्ट कर लो और बुक appointment पे क्लिक कर दो। तो आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो आपका appointment है वो बुक हो चुका है, ठीक है दोस्तों। अभी appointment जो बुक हुआ है उसका प्रिंट आप यहाँ से निकाल सकते हो। तो जैसे ही आप यहाँ पे प्रिंट वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करोगे तो आपकी देखो यहाँ पर सारी डिटेल्स है वो शो हो जाएगी। और फिर से यहाँ पर आपको नीचे प्रिंट application रिसिप्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर ओके पे क्लिक कर दो। तो दोस्तों ये जो रिसिप्ट अभी ओपन हुई है, ये वाली रिसिप्ट आपको मतलब कि ये वाली प्रिंट आपको साथ में लेकर जानी है। यहाँ पर देखो appointment आईडी लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर appointment date भी मिल जाएगा और आपको टाइम भी मिल जाएगा कि कौन से टाइम को आपको जाना है, ठीक है। और उसका address भी, मतलब कि जिस जो सेंटर आपने सिलेक्ट किया था उसका address भी यहाँ पर मेंशन होगा दोस्तों। तो इस तरह से आप अपने passport का application है, appointment है वो ले सकते हो दोस्तों। passport कैसे अप्लाई करना है उसका भी वीडियो मैंने बना दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकॉन को क्लिक करना। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, अब मिलेंगे एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching.